तो चलिए मेरे प्यारे से बच्चों सभी को एक बार गुड इवनिंग। तो कैसे हैं सभी लोग, सभी का स्वागत है टीओसी डिफेंस में। तो मेरे लाल पिछले कक्षाओं में हम लोग हम लोगों ने बीमा पर आधारित धमाकेदार क्वेश्चन किया था और हम लोगों ने त्रुटि के कॉन्सेप्ट को पढ़ चुके हैं। आज कुछ त्रुटि के कॉन्सेप्ट को पढ़ाते हुए उस पर आधारित क्वेश्चन कराते हुए हम लोग सार्थक अंक निकालना सीखेंगे और कि सार्थक अंकों की गणना कैसे की जाती है। फिर उसके बाद हम लोग मेरे बच्चे सीखेंगे अदिश और सदिश राशियों के बारे में। बोलो क्या आप सभी तैयार हैं? जल्दी से बोलेंगे क्या आप सभी तैयार हैं इसके लिए? तो चलिए भाई, तो मैं कुछ बातें आपको रिकॉल करना चाहूंगा। भाई हमने पांच तरीके आपको सिखाए थे सर, अगर पांच तरीके आपको आते हैं तो सर क्वेश्चन आराम से निकल जाएंगे। पहला तरीका क्या था मेरे बच्चे, हमने आपको बताया था कि अगर भाई साहब पहला तरीका था कि x बराबर a plus minus B का है, तो आपने इसको बोला था सर इसको हम सबसे पहले रिलेटिव एरर के फॉर्म में बनाएंगे और उसको हम लोग प्रतिशत के रूप में बनाएंगे, सबको पता था। उसके बाद हमने बोला था sir delta A upon A करेंगे, फिर plus minus delta B upon B करेंगे और दोनों को परसेंट में चेंज करेंगे तो हंड्रेड लगाएंगे। बोलो बात क्लियर थी सबको। फिर उसके बाद हमने बोला सर इसके बाद आप दूसरा तरीका क्या करोगे, सर आपने बताया सर x बराबर a डॉट बी था, हमने बोला ठीक है भाई x बराबर a डॉट बी है कोई भी क्वांटिटी, ठीक है। हमने बोला सबसे पहले आप इसको रिलेटिव एरर बनाओ, तो delta x upon x into hundred किया था। फिर इसके बाद delta A upon A into hundred किया था। हमने बोला सर इंटू है तो क्या लगाएंगे, प्लस लगाएंगे। बोलो क्या किसी को दिक्कत है यहाँ तक? बोलेंगे भाई यहाँ तक अगर कोई दिक्कत नहीं तो आगे भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बी का बनाएंगे रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर में, तो delta B upon B into hundred हो जाएगा। बोलो क्या इतनी बात क्लियर थी? दो कॉन्सेप्ट ये बताए थे। फिर उसके बाद हमने बोला सर अगर पावर वाला केस है, है ना, अगर हमने बोला पावर वाला केस है जैसे x की पावर x, x बराबर a की पावर n है, तो आप इसको सर परसेंटेज के फॉर्म में चेंज करोगे, delta x upon x into hundred करेंगे, फिर पावर सर आगे आएगी और delta A upon A into hundred करोगे। बोलो हाँ या ना? क्या यही बात हमने सिखाई थी आपको? हमने बोला था सरकार अगर x, x बराबर a अपॉन बी मैक्सिमम का केस आता है, क्या पूछता है, मैक्सिमम एरर पूछेगा, तो आपको सर आंसर क्या करना है मेरे बच्चे, यहाँ पे, यहाँ पे बताएंगे delta x upon x into hundred बताएंगे x का रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर फॉर्म, और a का बताएंगे sir delta A upon A into hundred, और सर हमने बोला मैक्सिमम पूछे तो प्लस मारना, delta B upon B into क्या हो जाएगा सरकार, हंड्रेड हो जाएगा। बोलो बात क्लियर है? तो ये चार पांच कॉन्सेप्ट हमने लिया था, ये उसी पे कुछ क्वेश्चन करते हैं, फिर और कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क भी देंगे करने के लिए, और फिर उसके बाद आप उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लीजिएगा। उसके बाद भाई साहब हम लोग फिर आगे पढ़ेंगे सार्थक अंक सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए भाई आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला सर, ठीक है, त्रुटि पर आधारित प्रश्न जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। सर क्वेश्चन नंबर पहला क्या है, एक गोले की त्रिज्या नापने में तीन परसेंट की त्रुटि तथा द्रव्यमान नापने में दो परसेंट की त्रुटि होती है, उस पदार्थ के घनत्व के मापन में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि कितनी होगी? क्वेश्चन एकदम आसान है, है ना। मैंने क्या बोला सर, क्वेश्चन एकदम आसान है। हमने बोला एक गोले की त्रिज्या नापने में तीन परसेंट की त्रुटि और द्रव्यमान नापने में दो परसेंट की त्रुटि होती है और उस पदार्थ के घनत्व मापने में अधिकतम प्रतिशत त्रुटि कितनी होगी। बात को ध्यान से सुनेंगे। बोल रहे हैं सर गोले की त्रिज्या मतलब आर में दिया है सर कितने परसेंट, तीन परसेंट, ठीक है। कैसे करेंगे देखो। फिर उसके बाद सर मास में दिया है दो परसेंट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आपसे पूछा है किसमें, घनत्व में पूछा है। किसमें पूछा है सर, घनत्व में आपसे पूछा है। तो घनत्व में कैसे निकालेंगे भाई, सिंपल सा बात है, मैं यहीं पे आपको करके दिखाऊं अगर, तो भाई घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन, बोलो हाँ या ना। यहीं पे हम इसको करते हैं, घनत्व बराबर होता है सर द्रव्यमान बटे आयतन, और गोले का आयतन सर कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, है ना। तो यहाँ पे त्रिज्या में तीन है, द्रव्यमान में दो है, तो मैं इधर करता हूँ, थोड़ा सा मेरे को जगह चाहिए। त्रिज्या में तीन परसेंट है और द्रव्यमान में दो परसेंट है और घनत्व में पूछा है तो इसको मैं रो से लिखूंगा, और रो बराबर होता है सर द्रव्यमान बटे आयतन, बोलो हाँ या ना। रो बराबर होता है सर द्रव्यमान बटे आयतन, द्रव्यमान मतलब मास, आयतन मतलब वी, और आयतन सर क्या होता है बोलो जल्दी से, आयतन होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब। बोलो क्या चार बटे तीन पाई आर क्यूब से कोई मतलब, यहाँ से चार बटे तीन पाई से कोई मतलब है? नहीं है, क्योंकि ये कांस्टेंट है सर। बोलो बात क्लियर है यहाँ तक। अब इसके बाद क्या बचा, इसका त्रुटि रूप बनाओगे delta rho upon rho into hundred, और मास का बनाएंगे sir delta M upon M into hundred, यहाँ पे भाई प्लस लगाएंगे, पावर का केस आ गया three delta R upon R into hundred बनाएंगे। बोलो क्या बात क्लियर है यहाँ तक। और अगर ये क्लियर है तो सर मास में कितना परसेंट दिया है सर, दो परसेंट दिया है ना, और प्लस रेडियस में कितना परसेंट दिया है सर, तीन परसेंट दिया है, तीन त्रिका नौ दो ग्यारह परसेंट आंसर आएगा सर। कितने परसेंट आएगा, ग्यारह परसेंट। तो जल्दी आप नोट करेंगे, फिर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा, ठीक है। एरर के कॉन्सेप्ट पे कुछ क्वेश्चन करेंगे, कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क देंगे, फिर उसके बाद सिग्निफिकेंट फिगर सीखेंगे, ठीक है। चलिए भाई, चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। बोल रहा है एक तनी हुई डोरी में तरंग की चाल v बराबर टी बाई एम से प्रदर्शित है। यदि तनाव बल के मापन में दो परसेंट तथा एकांक लंबाई द्रव्यमान m के मापन में तीन परसेंट है तो चाल में अधिकतम त्रुटि कितनी होगी। कोई दिक्कत नहीं भाई, तनाव बल में दो परसेंट है, मास में तीन परसेंट है, मतलब टी में कितने परसेंट है, मैं यहाँ पे लिखूंगा सर, टी में है कितना, यहाँ पे देखो फिर से बेटा क्वेश्चन, टी में दो परसेंट है ना, और एम में कितना है, तीन परसेंट है, और दिया है भाई साहब क्या, v बराबर दिया है sir under root T upon M दिया है। कोई समस्या मेरे ला, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। V बराबर under root T by M दिया। तो आपसे v में पूछा है और कैसे पूछा है, अधिकतम पूछा, मैक्सिमम पूछा। तो जब सर अधिकतम पूछा है तो आप यहाँ पे समझ गए होंगे सर ये दो में डिवाइड है तो बीच में क्या आएगा, प्लस आएगा। यहीं से की पॉइंट चुराओ, और यहीं से जब छोटे छोटे की पॉइंट्स को चुराओगे तो क्वेश्चन करने में आसानी हो जाएगी। बोलो बात क्लियर? चलो अब हमने बोला sir delta V upon V into hundred बनाएंगे सरकार, या तो एक काम करते हैं सर, एक काम कर लें पहले कि सर रूट को हटाते हैं, है ना, रूट को हटा लेते हैं तो थोड़ा सा कहानी सर आसान हो जाएगी। तो रूट को हटाने पर हम वर्ग कर देते हैं ना, वर्ग करने पर किधर, दोनों पक्षों का, यहाँ लिख लेंगे दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। वर्ग करने से क्या फायदा मिला सरकार, ये रूट हट जाएगा। अब बताओ ये पावर का केस आ गया तो पावर आगे आएगी sir, delta V upon V into hundred हो जाएगा, बोलो हाँ या ना। और यहाँ सर डेल्टा टी का बनाएंगे sir, delta T upon T into hundred बनेगा, और पर you mass per unit length का delta M upon M into hundred बनेगा। बताओ सर इसमें कितना परसेंट है भाई, है ना, इसमें है दो परसेंट, लिख लो। इसमें कितना परसेंट है भाई, तीन परसेंट है, है ना। तो यहाँ पे बताओ दोनों को जोड़ो कितना परसेंट आएगा भाई, delta V upon V into hundred तो करेंगे ही, ये पाँच परसेंट हो गया और दो नीचे जाएगा तो मेरे लाल ढाई परसेंट इधर आएगी क्या, कितने परसेंट आएगी, ढाई परसेंट इधर आएगी। और ऑप्शन में कहीं दे रहा है भाई ए बी सी, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा सर, सी नंबर सही होगा। तो जल्दी से आप इसको नोट कर लेंगे सर, टू पॉइंट फाइव परसेंट आएगा, है ना, टू पॉइंट फाइव परसेंट इधर आएगी, ठीक है। तो आप फटाफट इसको नोट करेंगे सर। दूसरा क्वेश्चन आप नोट करेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन सर एग्जाम पे आते हैं, है ना, ऐसे ही क्वेश्चन सर एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए इतनी बातें क्लियर हो गई सर, दो क्वेश्चन तक की बात क्लियर हो गई आपको। तो आइए आगे भी देखते हैं हम लोग, ठीक है। चलो चलिए आइए सर क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने है, ठीक है। हाँ चलो अभी वर्नियर स्क्रू गेज मैंने नहीं पढ़ा है ना, उसका एक कॉन्सेप्ट मैं अलग से लेके आऊंगा। चलो ये वाला देखते हैं भाई, है ना। चलो बोल रहा है सर ये क्वेश्चन, एक ठोस के द्रव्यमान तथा आयतन मापने में क्रमशः पाँच प्रतिशत त्रुटि व दो प्रतिशत त्रुटि होती है, उसके घनत्व के मापने में अधिकतम त्रुटि होगी भाई। एकदम आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करेंगे। पाँच परसेंट और दो परसेंट होती है तो घनत्व के मापन में कितना परसेंट त्रुटि होगी एक ठोस के द्रव्यमान तथा आयतन में, ठीक है। तो यहाँ पे घनत्व बराबर होता है सर द्रव्यमान बटे आयतन, है ना, द्रव्यमान बटे आयतन। तो सिंपल है भाई, है ना, ये आप क्वेश्चन कर सकते थे भाई, है ना। पाँच दो सात परसेंट दिख रहा है सिंपल मेरे को, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं सर, है ना, पांचवा क्वेश्चन।
चलो भाई, पांचवा क्वेश्चन क्या है मेरे लाल, जल्दी से बताएंगे, है ना। एक घन की भुजा मापने में दो परसेंट की त्रुटि होती है, घन के आयतन में परिकलन त्रुटि ज्ञात कीजिए। घन की भुजा नापने में इतना है घन का आयतन, मतलब मान लेते हैं घन की भुजा कितनी है, यहाँ पे देखो कितनी जल्दी से क्वेश्चन को पिक कर सकते हैं। घन की भुजा मान लेते हैं ए है और ए में कितने परसेंट दिया, दो, दो परसेंट, और घन का आयतन क्या होता है मेरे लाल, है ना, ए क्यूब होता है। बताओ पावर का केस है सर, पावर सामने आएगी, delta A upon A into hundred करोगे सर, तीन इंटू टू परसेंट मतलब कितने परसेंट आएगा, छः परसेंट आंसर आएगा भाई। कितने परसेंट आएगा, छः परसेंट आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर डी एकदम सही हो जाएगा। बोलो क्या बात क्लियर है, option number D is the correct answer. ठीक है, चलो अगला अगला क्वेश्चन भाई यहाँ पे आपके लिखा हुआ है। ठीक है, अगला क्या लिखा है, एक गोले की त्रिज्या के मापन में पॉइंट टू फाइव परसेंट की त्रुटि होती है, इस गोले के आयतन में त्रुटि की गणना कीजिए। ठीक है, चलो गोले की त्रिज्या मतलब आर में दिया है पॉइंट टू फाइव परसेंट। ठीक है, देखो यहाँ पे, और गोले का आयतन कितना होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। बोलो हाँ या ना, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। और यहाँ पे सर चार बटे तीन पाई से कोई मतलब नहीं है, तो v बराबर आर क्यूब बचा, तो तीन गुणे कितना, delta R upon R into hundred, one point seven five है ना, या तो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा भाई, है ना, या three into zero point two five है ना, तो यहाँ पे पच्चीस या पचहत्तर। ठीक है, चलो भाई आंसर किधर जाएंगे सर, ऑप्शन नंबर सी की तरफ। ठीक है, चलो ये वाला कॉन्सेप्ट अभी हम सार्थक अंक पढ़ लेंगे तो वहां से क्वेश्चन आएगा। ठीक है, क्योंकि जिस आंकड़ों में सबसे अधिक सार्थक अंक होंगे वो आंकड़ा सबसे अधिक शुद्ध माना जाएगा। बात क्लियर है भाई, बोलो इतनी सी चीज क्लियर है कि नहीं क्लियर है। चलो, और सार्थक अंक की गणना करना मैंने शायद आपको सिखाया था भाई, बोलो जल्दी से। ठीक है, नहीं सीखा तो फिर से मैं आज आपको सिखा दूंगा। ठीक है, हाँ देखो अब कुछ सार्थक अंक के क्वेश्चन है। ठीक है, तो हम भाई सार्थक अंक पहले पढ़ लेते हैं, सार्थक अंक निकालते कैसे हैं, इतना ही एग्जाम में पूछेगा और आपसे सर डिफिनेशन नहीं पूछेगा, है ना, कि डिफिनेशन नहीं पूछेगा आपसे। चलिए, सार्थक अंक होता क्या है जनरली अगर हम बात करते हैं सर, सिग्निफिकेंट फिगर की अगर हम बात करें, चलो सार्थक अंक के कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा जानते हैं सर, है ना। सार्थक अंक, ठीक है, सार्थक अंक क्या होता है उसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं। ठीक है, अगर बताया है तो और अच्छी बात है, नहीं बताया है तो उससे भी अच्छी बात है। ठीक है, आज बता दे रहा हूँ, सिग्निफिकेंट फिगर कहते हैं ना भाई। सिग्निफिकेंट फिगर है क्या, सार्थक अंक। आपको दिख रहा है ठीक है, आपको ये दिख रहा है सिंपल सा, ये सर कोई ना कोई नंबर्स होंगे। ठीक है भाई, किसी आंकड़े में ध्यान से सुनना, किसी भी माप में जितने अधिक सार्थक अंक होंगे वो माप अधिक शुद्ध मानी जाती है। मान लेते हैं हम कोई माप ले रहे हैं, ठीक है, सार्थक अंक उन अंकों की संख्या को कहते हैं जिनसे हम पूर्ण आश्वस्त होते हैं कि हाँ ये माप अब एकदम सही हो चुकी है। मतलब सार्थक अंक किसी माप में जितने अधिक होंगे वो माप उतनी अधिक परिशुद्ध मानी जाती है। बोलो बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है ना? जितने अधिक सार्थक अंक होंगे वो अधिक शुद्धता मानी जाएगी। जैसे मैं बोलूं कि बताइए सर यहाँ वन लिखा है, यहाँ टू थ्री लिखा है, यहाँ फोर टू लिखा है। अगर मैं बोलूं कि इसमें ये और ये में कौन सबसे अधिक शुद्ध है, तो इसमें एक सार्थक अंक है, इसमें कितने सार्थक अंक है, दो सार्थक अंक है। तो यहाँ पे भाई जिनमें सार्थक अंकों की संख्या ज्यादा होगी वो माप अधिक शुद्ध मानी जाएगी। जैसे मैं एक एग्जांपल और देता हूँ, ये तो कॉमन सा एग्जांपल हो गया आपके लिए। जैसे मैं यहाँ पे लिखूँ सर 1.23, 1.2424, इसमें कितने हैं, तीन है ना, तीन अंक हैं, इसमें कितने अंक दिख रहे हैं, चार है। तो भाई कौन सी माप अधिक परिशुद्ध होगी, अधिक शुद्ध होगी, ये वाली ना, फोर वाली। ठीक है, तो यहाँ पे सार्थक अंक का बेसिक सा क्या मतलब है कि किसी भौतिक राशि में के मापन में सार्थक अंक उन अंकों की संख्या को कहते हैं जिनसे हम पूर्ण आश्वस्त होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे सिंपल आप लिख सकते हैं कि किसी भौतिक राशि में, अगर आपको नोट्स बनाना है तो लिख लो, किसी भौतिक राशि में, है ना, किसी भौतिक राशि की माप में सार्थक अंक, किसी भौतिक राशि की माप में सार्थक अंक, ठीक है, उन अंकों की संख्या को कहते हैं, उन अंकों की संख्या को कहते हैं, है ना, सार्थक अंक उन अंकों की संख्या को कहते हैं जिनसे हम कहते हैं जिनसे हम पूर्ण, पूर्ण, जिनसे हम पूर्ण आश्वस्त होते हैं, जिनसे हम पूर्ण आश्वस्त होते हैं। बोलो क्या बात क्लियर है सर, है ना। तो यहाँ पे जिन आंकड़ों में, है ना, या तो बोल सकते हैं जिस माप में जितने अधिक सार्थक अंक होंगे, यहाँ लिख लो नोट पे कि जिस माप में जितने अधिक सार्थक अंक होंगे, कितने, जिस माप में जितने अधिक सार्थक अंक होंगे, क्या होंगे, जिस माप में जितने अधिक सार्थक अंक होंगे वे माप उतनी अधिक शुद्ध होगी, वो माप उतनी ही शुद्ध होगी। बोलो अब उस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, उतनी ही शुद्ध होगी। बात क्लियर है। चलो अब बात आती है सर सार्थक अंकों की गणना कैसे करेंगे। तो एग्जाम में जितने तरीके पूछे जाते हैं मैं उतना बताऊंगा, और भी कुछ रूल्स हैं, लेकिन अपना टारगेट है केवल और केवल NDA Airforce और नेवी, ठीक है। और भी जो आपके कंपटीशन एग्जाम है डिफेंस के जहां फिजिक्स आती है तो वहां पे कुछ पांच रूल हैं, चार से पांच रूल हैं जहां से आपके सार्थक अंक पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए पहला ये एग्जाम में नहीं पूछेगा, हमने आपको क्लास के पहले दिन बताया था, यहाँ पे हम लोग टू द पॉइंट पढ़ेंगे कि द पॉइंट पढ़ेंगे कौन सा एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कौन सा नहीं आ सकता, ज्ञान लेने की जरूरत नहीं है। अब हमको कॉन्सेप्ट पकड़ना है, क्वेश्चन पकड़ना है कि सर हाँ यहाँ से हम पढ़ लें तो क्वेश्चन मेरे को मिल जाए और हमको एग्जाम के लिए बहुत मजा आ जाए, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं और पहला रूल सीखते हैं, सार्थक अंकों की संख्या ज्ञात करना, ठीक है। तो छोटी सी हेडिंग बना देंगे, सार्थक अंकों की संख्या ज्ञात करना, ठीक है। सार्थक अंकों की संख्या ज्ञात करना, ठीक है, सार्थक अंकों की संख्या ज्ञात करना, ठीक। चलो भाई पहला रूल क्या कहता है जो एग्जाम में आते हैं, ठीक है। पांच रूल से एग्जाम में क्वेश्चन हमेशा बना है तो इस बार भी बनेगा। तो पहला रूल क्या कहता है, सभी अशून्य सार्थक अंक होते हैं ना, सभी अशून्य, अशून्य क्या होते हैं, सभी अशून्य सार्थक अंक होते हैं। बात क्लियर है, सभी अशून्य क्या होते हैं, सार्थक अंक होते हैं, ठीक है। सभी अशून्य सार्थक अंक होते हैं मतलब all the non zero digit, यहां लिख सकते हैं all the non zero digit are significant figure, all the non zero digit are significant figure. बात क्लियर है, है ना। इंग्लिश वाले बच्चे भी देखते चलो, दोनों में बता देता हूँ सिग्निफिकेंट फिगर। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बोला कि सरकार 1.234, इसमें बताएंगे कितने सिग्निफिकेंट फिगर है, बोलो इसमें बताएंगे कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, तो आपका आंसर सर क्या होगा, 1 2 3 4। सर कितने हैं यहाँ पे, 4 सिग्निफिकेंट फिगर है। बात क्लियर है। हमने बोला सर 1.23 है, बताओ कोई जीरो नहीं है, सारे नॉन जीरो हैं इसमें हमने बोला, तो आपने बोला सर 3 है। बात क्लियर है, है ना। पहले रूल के हिसाब से हमने बोला सर 1.1, इसमें कितने हैं सर, आपने बोला सर 2 हैं, कितने हैं, 2 सिग्निफिकेंट फिगर है, क्योंकि रूल क्या कहता है, all the non zero digit, ठीक है, जीरो को छोड़ के जितने भी नॉन जीरो होंगे, जैसे मैंने बोला point one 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 six four three में, इसमें बताओ कितने हैं, तो आप गिनेंगे सर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, कितने हैं सर सिग्निफिकेंट फिगर हैं, 9 सिग्निफिकेंट फिगर है सर, कितने हैं, 9 है। बोलो क्या पहला रूल सभी को क्लियर है कि जितने भी अशून्य होंगे वो सभी क्या होते हैं, सार्थक अंक होते हैं। बात क्लियर है। तो चलो पहला रूल आप नोट करेंगे, फिर उसके बाद दूसरे रूल की तरफ चलेंगे, एग्जाम्पल भी लिखते चलेंगे सर, है ना, एग्जाम्पल भी लिखते चलेंगे। जैसे मैं आपसे एक क्वेश्चन और करा लूं सर, 243.4 में बताओ कितने हैं, 243.4 में तो आप बोलोगे सर गिन लो ना, 4 दिख रहे हैं, 1 2 3 4, 4 दिख रहे हैं ना, बोलो हाँ या ना। चलिए भाई फटाफट नोट करेंगे, फिर आगे सीखते हैं।
चलिए इतनी बात क्लियर हो गई। सर रूल नंबर दूसरा, आइए रूल नंबर दूसरा करते हैं भाई, ये कहाँ से आगे, आइए देखते हैं। रूल नंबर दूसरा करते हैं, है ना, रोल नंबर, रूल नहीं, सॉरी रोल नहीं, रूल नंबर दूसरा, ठीक है, हाँ, रोल नंबर आपके एग्जाम का, ठीक है। चलिए रूल नंबर नहीं, रोल, रूल नंबर, ठीक है, हाँ, रूल नंबर सेकेंड। चलो भाई रूल नंबर सेकेंड क्या कहता है, दो अशून्य के बीच में, है ना, दो अशून्य अंकों के बीच, यहाँ लिखेंगे पहले मेरे साथ, दो अशून्य अंकों के बीच आने वाले सभी शून्य, आने वाले सभी शून्य सार्थक अंक होते हैं, आने वाले सभी शून्य सार्थक अंक होते हैं। बात क्लियर है? दो अशून्य अंकों के बीच आने वाले सभी शून्य क्या होते हैं सर? सार्थक अंक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बोला मेरे लाल कि दो अशून्य अंकों के बीच आने वाले सभी शून्य क्या होते हैं? सार्थक अंक होते हैं। तो मैंने बोला सर वन जीरो जीरो वन, एक हजार एक में कितने हैं? तो आपने बोला सर ये तो एकदम आसान है, आपने रूल बताया सर हमको दो नॉन जीरो देखना है, है ना, दो नॉन जीरो देखना है, उसके बीच में कितने भी जीरो हैं तो वो भी गिने जाएंगे ना। तो इसमें हमने बोला सर चार अंक है, कितने अंक है? चार अंक है। हमने बोला सर दो हज़ार चार में बताओ, तो आपने सर आंख बंद कर बताया सर इसमें भी चार सिग्निफिकेंट फिगर है। बोलो हाँ या ना? क्यों बोला? क्योंकि सर दो नॉन जीरो हैं, बाकी कितने भी जीरो हैं, रूल क्या कहता है उनको सिग्निफिकेंट फिगर में काउंट करेंगे। बात क्लियर है? चलो एक एग्जांपल और मैं कराता हूं। जैसे मैंने बोला one point one zero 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 one, बोलो यहाँ पे भाई दो नॉन जीरो के बीच में जितने भी जीरो हैं सिग्निफिकेंट फिगर हैं, बोलो वन दो तीन फोर पाँच छः सेवन आठ, है ना। बताओ ये एट है कि नहीं है भाई साहब? तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं सरकार? एट हैं। बोलो क्या दूसरा रूल क्लियर है आपको? जल्दी से बताएंगे सर, क्या रूल नंबर सेकंड आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो चुका। अब रूल नंबर थर्ड क्या कहता है, ये देखते हैं उसको। चलिए आइए भाई, पांच रूल से ही Airforce में क्वेश्चन बने हैं तो उतने ही बताऊंगा, बाकी आपको नहीं जानना भाई, जहां से क्वेश्चन बनेंगे उतने ही सीखना। अब अगला क्या है, बाईं ओर के शून्य, है ना, बाईं ओर या तो लिख सकते हैं यहाँ पे अंक के, यहाँ पे ऐसे लिखो, रूल नंबर तीसरा, अंकों के बाईं ओर वाले शून्य, है ना, अंकों के बाईं ओर वाले शून्य, है ना, अंकों के बाईं ओर वाले शून्य सार्थक अंक नहीं होते हैं। अंकों के बाईं ओर वाले शून्य सार्थक अंक नहीं होते हैं, ठीक है। अंकों के बाईं ओर वाले शून्य सार्थक अंक नहीं होते हैं, ठीक है, सार्थक अंक नहीं होते हैं। बाईं ओर मतलब लेफ्ट साइड, ठीक है। चलो एग्जाम्पल देखते हैं सर, है ना, रूल याद आ गया है ना। रूल क्या बोला कि अंकों के लेफ्ट साइड में, मतलब कोई भी नंबर लिखा होगा उसके लेफ्ट साइड में, है ना, लेफ्ट साइड वाले जीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होंगे। हमने बोला सर zero point zero zero four, तो इसमें कितने हैं, हमने देखा सर ये फोर है, नॉन जीरो है, उसके लेफ्ट साइड में जितने भी जीरो हैं, बोलो हाँ या ना, लेफ्ट साइड में जीरो दिख रहे हैं, लेफ्ट साइड वाले जीरो सिग्निफिकेंट फिगर नहीं होंगे, तो बताओ कितने हैं इसमें, एक सिग्निफिकेंट फिगर है, सार्थक अंक है। बोलो बात क्लियर है, है ना, बोलो क्या इतनी सी बात क्लियर है, रूल नंबर थर्ड क्लियर है। चलो हमने बोला sir zero point zero four two three, इसमें बताओ इसमें कितने हैं, तो आपका आंसर होगा सर इसमें तो तीन है, ये नहीं होंगे, लेफ्ट साइड है ना, ये लेफ्ट साइड वाले जीरो छोड़ दो, बाकी तो तीन दिख रहे हैं, है ना। अगर मैंने बोला zero point zero zero five four three में, इसमें बोलो कितने हैं, सॉरी इसमें तीन है ना, हमने बोला सर ये छोड़ दो, ये तो है ना सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं, तीन है। हमने बोला zero point zero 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 one है, इसमें बोलो तो आप बोलो सर दुनियादारी को छोड़ो ना, लेफ्ट साइड वाले तो कुछ नहीं है, कितने दिख रहे हैं, एक सिग्निफिकेंट फिगर दिख रहे हैं। बोलो बात क्लियर है ना। चलो भाई नोट करेंगे रूल नंबर तीसरा। चलिए बहुत ढेर सारे तरीके हैं निकालने के, अभी और भी आपको किसी बुक में और भी मिलेगा, लेकिन इन पांच तरीकों से सर क्वेश्चन बनता आया है और बनता रहेगा, ठीक है। तो इसी को हम जानेंगे, बाकी और भी सात आठ नौ तरीके हैं, लेकिन हमारा काम क्या है कि भाई उतना पढ़ें जितने से सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। चलो भाई आगे देखते हैं, ये हो गई बात। अब मान लेते हैं भाई ऐसे नंबर जिनमें डेसिमल लगा हो, ध्यान से समझना, जिनमें डेसिमल लगा हो, ठीक है, तो वो हमारे क्या होते हैं, सिग्निफिकेंट फिगर होंगे। राइट के राइट वाले जीरो को भी हम लोग किसमें गिनते हैं, सिग्निफिकेंट फिगर वाले में, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे अंक जिनमें दशमलव का प्रयोग हुआ हो, है ना, यहाँ लिख लेंगे ऐसे अंक जिनमें दशमलव का प्रयोग हुआ हो, दशमलव का प्रयोग हुआ हो, है ना, दशमलव का प्रयोग हुआ हो तो उनके दाईं ओर अंक नहीं आंकड़े लिख लो भाई, है ना, ऐसे आंकड़े जिनके जिनमें दशमलव का प्रयोग हुआ हो तो उनके दाईं ओर वाले शून्य, है ना, दाईं ओर वाले शून्य सार्थक अंक कहलाते हैं, है ना, सार्थक अंक होते हैं, ठीक है। उनके दाईं ओर वाले शून्य क्या होते हैं, सार्थक अंक होते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे सिंपल सी कि भाई 3.340, हमने क्या बोला भाई, डेसिमल लगा है, आपने बोला हाँ सर लगा है, हमने बोला राइट में कितने भी ज़ीरो हैं, है ना, बताओ इसमें कितने हैं सिग्निफिकेंट फिगर, तो आपका आंसर होगा सर चार दिख रहे हैं। हमने बोला 3.340000, इसमें मैं बोलूँ तो आपका आंसर क्या होगा सर, डेसिमल लगा, आपने रूल सही सिखाया, दो दो चार दो छः एक सात हो गए सर, कितने हो गए, सात हो गए। बोलो बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है। तो ये भाई रूल नंबर, रूल नंबर फोर, ठीक है, हाँ रूल नंबर फोर। चलिए आइए देखते हैं भाई। देखो चरघातांकी होते हैं, ठीक है, जिसमें है ना, ठीक है, चरघातांकी होते हैं, उसमें जो दी गई संख्या का आंकिक भाग होता है वही केवल सार्थक अंक होते हैं। मतलब रूल नंबर पाँच क्या कहता है सर, है ना, रूल नंबर पाँच क्या कहता है आप यहाँ पे समझ जाओगे, है ना। रूल नंबर पाँच क्या कहता है कि हमने बोला, है ना, हमने क्या बोला भाई कि रूल नंबर पाँच में कि भाई चरघातांकी मतलब जिनमें चरघातांकी अंकों में, है ना, रूल लिख लो पहले, अंकों में केवल आंकिक भाग, है ना, केवल आंकिक भाग सार्थक अंक होते हैं, केवल आंकिक भाग सार्थक अंक होते हैं, ठीक है। ये रूल अच्छे से सीखना भाई, सार्थक अंक होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे कि 1.32 point three two into ten की पावर माइनस टू आया, ठीक है। बताओ ये चरघातांकी है तो इसमें केवल आंकिक भाग कौन सा है, ये वाला है, तो 1.32 इसमें कितने हैं सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं, तीन हैं। तो रूल ये कहता है कि 10 की घात वालों को सार्थक अंक में नहीं गिनते। सिंपल सी भाषा में लिख लो कि 10 की घात वाले सार्थक अंक में नहीं गिने जाते, 10 की घात वाले सार्थक अंक में नहीं गिने जाते हैं, 10 की घात वाले सार्थक अंक में नहीं गिने जाते हैं। बोलो बात क्लियर है अब, है ना। तो चलो अगर बात क्लियर है तो ये सर क्वेश्चन एक जो आया था एग्जाम में, हमने बोला सर बताइए इसमें कितने सार्थक अंक हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा अब zero point zero two eight double zero है। हमने बोला सर संख्या में डेसिमल लगा हो, आप बोले सर ठीक है, लेफ्ट वाले तो ना होंगे भाई, लेफ्ट साइड वाले ना होंगे, लेकिन राइट साइड वाले होंगे ना, कितने हैं इसमें सर, चार हैं कि नहीं है, बोलो हाँ या ना भाई, बोलेंगे जल्दी भाई, है ना। चलो इतनी बात क्लियर है। चलिए तो भाई सार्थक अंक की बातें हो गई सर क्लास में, ठीक है। हाँ कुछ क्वेश्चन भी हम करा दे आपको, अगर आप बोले तो भाई कुछ क्वेश्चंस भी करा दे इस पे, बोले सर अगर इजाज़त हो तो क्वेश्चन भी करा दे भाई आपको हम।
चलिए दिया है भाई संख्या, आइए देखते हैं, एक क्वेश्चन करा देते हैं भाई, ठीक है। हाँ एक क्वेश्चन कर लो, नहीं कहोगे सर क्वेश्चन नहीं कराते, ठीक है। बोल रहा है कि संख्या तेईस दशमलव जीरो दो तीन, तेईस दशमलव जीरो दो तीन कॉमा दिया है zero point zero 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 three, zero point zero zero three, ठीक है, ये हो गया। और two point one into ten की power minus three, two point one into ten की पावर माइनस थ्री के संगत सार्थक अंक हैं, के संगत सार्थक अंक है, के संगत सार्थक अंक है। बात क्लियर है। ऑप्शन दे रहा है सर, ऑप्शन दे रहा है चार एक दो, ऑप्शन दे रहा है सर एक एक दो, ऑप्शन दे रहा है सरकार पाँच एक दो, ऑप्शन दे रहा है नन ऑफ दीस, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीस, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। चलो चार ऑप्शन दिए हैं, हमने बोला सारे रूल लगाओ, एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन आएंगे सरकार इसी रूल से आएंगे, पांचों से हैं, बहुत भी अभी तीन चार आपको दूसरे बुक में दिखेंगे, लेकिन हमें उतना सीखना सर जिससे काम हो जाए। चलो तो यहाँ पर हमने क्या बोला सर, संख्या तेईस दशमलव जीरो दो तीन है, जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री है, टू पॉइंट वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री है, ठीक है। तो बताओ रूल नंबर पहला क्या कहता है, all the zero between two non zero, है ना, दो अशून्य के बीच में जितने शून्य होते हैं गिने जाएंगे, बोलो हाँ या ना, दो तीन पाँच कितने हो गए सर, पाँच हो गए। अगर इसमें पाँच है तो बोलो कैसे करोगे, यहाँ पाँच ना दिख रहा ना तो ये ऑप्शन ना हो सकता, यहाँ पाँच है क्या, ना हो सकता। अब ये पाँच दिखाना ठीक है, ये हो सकता है या तो ये हो। अब आगे चेक करो भाई इसमें कितने हैं, जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री। हमने बोला सर लेफ्ट साइड वाले जीरो नहीं होते, यही रूल बताया था, और ये एक है ना तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब तीसरा चेक करने की ना जरूरत है भाई, लेकिन चेक भी करना हो तो दो दिख रहे हैं क्योंकि चरघातांकी नहीं होते, केवल चरघातांकी में आंकिक भाग वाला होता है भाई, ठीक है। बोलो क्या ये बात आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गई सर? अगर समझ में आ गई तो एक क्वेश्चन और बोलो करा दूं, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और है सर मेरे पास, आइए देखते हैं। इसी तरह का एक क्वेश्चन और है। हमने बोला सर पच्चीस दशमलव एक दो में, है ना, पच्चीस दशमलव एक दो, दो हजार नौ, और दिया है सर यहाँ पे one point two one seven, है ना, point two one seven into ten की पावर माइनस थ्री में सार्थक अंक हैं, में सार्थक अंक हैं, ठीक है। कितने हैं? ऑप्शन दे रहा हूं सर, दो हैं, तीन है, चार हैं या तो पांच हैं। बोलो भाई, बोल रहा है कि तीन आंकड़े दिए हैं, इन तीनों में सार्थक अंकों की संख्या कितनी है भाई, आपको आंसर करना है, है ना। पच्चीस दशमलव एक दो है, इसमें कितने हैं, इसमें कितने हैं और इसमें कितने हैं। तो आपका आंसर क्या होगा मेरे लाल, जल्दी से बताएंगे, है ना, आपका आंसर क्या होगा। चलिए तो भाई अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपका आंसर भाई साहब होगा यहाँ पे कितने, इसमें देखो सर टू पच्चीस दशमलव एक दो में, इसमें तो चार दिख रहे हैं और इसमें देखो दो अशून्य हैं, इनके भी शून्य हैं, इसमें चार हैं और इसमें भी कितने हैं, चार हैं। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा सर, सी वाला सही हो जाएगा। बोलो बात क्लियर है सर, सी वाला सही हो जाएगा। फटाफट बोलते चलेंगे भाई, बोलो ठीक है। तो बेटा ये आज की क्लास में हम लोगों ने सार्थक अंक के बारे में सीख लिया, ठीक है। और कल की क्लास में हम ले आएंगे आपके लिए, ठीक है, हम टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है, एक एक चीजों को बोझ नहीं बनने देंगे, ठीक है। पहले हमने मात्रक मापन में वीमा सीखा, त्रुटि सीखा, आज की क्लास में सार्थक अंक सीखा, और अगली क्लास में हम अभी से बता दे रहे हैं हम लोग अदिश व सदिश राशियों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अदिश एवं सदिश राशियों के बारे में पढ़ेंगे सर, किसके बारे में, अदिश एवं सदिश राशियों के बारे में पढ़ेंगे। इसको बोलते हैं sir scalar and vector quantity, है ना, स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी पढ़ेंगे और यहाँ पे इनके गुणनफल भी पढ़ेंगे, ठीक है, ये पूरा पढ़ेंगे। स्केलर में अदिश गुणनफल, जहां से क्वेश्चन बनते हैं अदिश गुणनफल के बारे में, और फिर इसके बाद सर सदिश गुणनफल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। अदिश और सदिश गुणनफल के बारे में भी हम लोग देखेंगे और इस टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक। ये टॉपिक होगा, फिर इसके बाद वन डी पढ़ेंगे, ठीक है, जिससे आपको बोझ ना बनने पर, चैप्टर नहीं टॉपिक टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। चलो जहां से क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि क्वेश्चन का टारगेट है सर, एक क्वेश्चन ये होगा सर, आपके दो क्वेश्चन तैयार हो गए, है ना, मात्रक तथा मापन से आपके दो क्वेश्चन सर तैयार हो गए और दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आते हैं सर, दो क्वेश्चन तैयार। अब एक क्वेश्चन के लिए कहानी सर यहाँ से चलेगी और वो हम लोग कल की क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं आपको सार्थक अंक निकालना आ गया होगा और त्रुटि पर आधारित प्रश्न भी आप अच्छे से कर लिए होंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, tata, see you, सभी को गुड नाइट।